दोस्तों हमारे देश को 28 मई 2023 को एक नई सौगात मिलने वाली है जी हाँ, हमारे देश का नया संसद भवन बनकर तयार हो गया है कुछ दिन पहले देश के ग्रह मंत्री अमित शाह ने बताया कि 28 मई को प्रधान मंत्री जी नय संसद भवन को देश को समर्पित करेंगे इस नय संसद भवन के साथ साथ एक चीज और है जो चर्चा में है वो है ये अन्मोल वस्तु जिसे सेंगोल कहते है अब इसके पीछे की कहानी क्या है वो आपको माननी करह मंत्री जी बताएंगे आईए स्रियामित साह जी से सुनते हैं सेंगोल और उसके पीछे की सारी कहानी आजादी के अमुरूत महो सबूँ के एफसर पर देश के प्रसान प्दान मंत्री जी 28 मई को संसत का नवनेर्मित भवन राष्ट को समर्पित करेंगे एक प्रकार चे इन नया संसत भवन प्रधान मंत्री जी की दूर दर्सीता का प्रमान है जो नए भारत के निर्मान में हमारी सांस्कूतिक विरासत परंपरा और सभ्यता को अधुनिक्ता से जोडने का एक सुन्दर प्रयास है इस नई संदचना को रेकोर्ड समय में बनाने के लिए करीब करीब 60 हजार के आसपास स्रम योग्यों ने अपना योगदान दिया है इस अवसर पर प्रधान मंत्री जी इस सभी स्रम योग्यों का सन्मान भी करेंगे इसके साथ साथ एक और महतोपुन घटना होने जा रही है जिसकी आपको सुचना देने के लिए आज मैं यहां उपस्तित हुआ हूँ इस अवसर पर एक अईत्यासिक गटना उन्रावर्तित हो रही है एक अईत्यासिक परंपरा उनर जीवित भी हो रही है अब इस स्क्रीन पर आप एक सुन्दर वस्तु को देख रहे हैं राजसी लगतिये वस्तु इसके पीछे यूगों से जुड़ी हुई एक परंपरा छीपी है इसको तमिल में सेंगोल कहा जाता है और इस सब्द का अर्थ संपदा से संपन और अईत्यासिक है आज मैं आप सभी को इसको साजा करने के लिए यहाँ पर उपस्तित हुआ हूँ यह एक हमारी बहुत पुरानी सब्दा से जुड़ी भी प्रता है जिसकी गहरी जड़े देश की परंपराओं में समाही थे आजादी के अमरूत महोसव में प्रधान मंत्री जी ने जो कुछ लक्स तै किये थे उसमें एक लक्स हमारी अइत्यासिक परंपराओं का सन्मान और उसका पुना जागरन भी था इस एंगोल उसी लक्स की परिपूर्ती के लिए आज मैं आपके सामने इसकी इंफरमिशन को लेकर आया हूँ एक अटना जुड़ी है आजादी की ख्षन के साथ 14 अगस्त 1947 की रात को एक बहुत महेत्यासिक और अनोखी घटना ने आकार लिया था जिसकी 75 साल के बाद आज देश के अधिकांस नागरीकों को जानकारी नहीं है यह सेंगोल जो अभी आपने स्क्रीन पर देखा था उसने हमारे इत्यास में एक अहम भूमी का निभाई है और इस एंगोल अंगरे जोसे भारतियों के साथ सत्ता के अस्तान तरण का एक प्रतिक बना था इस गटना के अईतियासिक महत्यों को जानने के बाद आप सभी को आस्चरी होगा कि इतने सालों तक यह हमारे सामने क्यों नहीं आई जब इसकी जानकारी प्रदानमंत्री जी को मिली इस पर गहराई से विचार करने के बाद प्रदानमंत्री जी ने इसकी गहन जांच के आदेश दिये और फिर निने लिया कि गवरोमई प्रसंग को दुरूत आरे के समान, परंपराओं के दुरूत आरे के समान देश के सामने रखना चाहिए इसलिए हमारे नए संसत भवन के लोकारपन के दिन को चुना गया अब मैं थोड़ा इस गटना के बाद में आपको बताऊंगा 14 अगस्त 1947 की रात को लगबर 10 बच कर 45 मिनिट पर पंडित जवालाल जी के ने विशेश रूप से कमिल नारू से आये हुए अधिनम से सेंगोल को स्विकार किया था उन्होंने इसे अंग्रेजों से भारत को सत्ता प्राप्त करने के प्रतीक के रूप में पूर्ण विधी विधान के साथ स्विकार किया था पंडित नहरू ने 14 अगस्त की रात को अपने निवास पर कई नेताओं की उपस्तिती में सेंगोल स्विकार करकर सत्ता के हस्तान तरण की प्रक्रिया को एक प्रकार से पूरा किया था जिनमें स्री राजिंदर पसाद भी थे जो बाद में हमारे राष्टपती बने हैं एक गतना क्यों और कैसे हुई हम सब जानते हैं कि सन 47 में भारत को आजादी देने का जब नेने हुआ तब लॉड मांट मेटन को एक प्रक्रिया को निर्वीगन समाप्त करने के लिए भारत के वाईसरोय बना कर भीजा गया जब एक प्रक्रिया करने का समय आया तब लॉड मांट मेटन क्यूंकि इंग्लेंड से आते थे इनको हमारी सांस्कृतिक और परंपरिक व्यवस्ताओं की जानकारी नहीं थी उन्होंने पंडित जवाला नहरूजी को ये प्रस्ण किया कि भिटीज से भारतियों के हाथ में सत्ता का अस्तांतरन के प्रतिक के रूप में कौन सा विशिष्ट परंपरागत समारों का आयोजन किया जाना चाहिए पंडित जी भी कंफ्यूज थे उन्होंने थोड़ा समय मांगा और कहा कि मैं साथियों से चर्चा करकर आपको इसके बारे में जानकारी दूँगा पंडित जवालाल नहरूजी ने चर्चा करने के लिए अपनी पसंद गी बहुत अनुभवी स्वातंतर स्था सेनानी दार्शनीक भारतिय परंपराओ के जानकार इतियास के मर्मग्य ऐसे विद्वान सी राजगुपलाचारी पर नियुट की जिनको हम राजाजी के नाम से जानते हैं उन्होंने एबात को राजाजी के सामने रखा राजाजी ने अनेक पुडाने घ्रन्तों का अभ्याज कर अनेक प्रक्रियाओं को श्टड़ी करकर सामराज्यों के समय में सत्ता के हस्तांतरन की प्रक्रिया का एक सतीक इतियास क्रुद किया गया है और इस प्रकार ये प्रक्रियात तय हुई और पंडित नहरू ने पवित्र सेंगोल को तमिलनार के अधिनम से स्विकार करकर अंग्रेजों से भारतियों के हाथ में सत्ता के हस्तांतरन को आकार दिया वो ही शन्था जब पंडित नहरू ने सेंगोल को स्विकार किया जब हम जिसको स्वतंतरता कहते हैं इसका सटिक स्थन्था इस अनुष्टान का उड़ेश इस तत्त का स्विकारी करण है कि भारत में विदेशी सासन भारत के लोगों के पास एक ऐसी अध्यात्मिक प्रक्रिया से आई जो प्राचिन और भारत की सुधर्ड परंपरा है पंडित नहरू ने इस अनुष्टान के संपादन के लिए दक्सिन के मठादी पती को स्विकार कर आगे चले जिससे पता चलता है कुणका उद्देश भारत की भावात्मक एकता और अध्यात्मिक एकिकरन का था सेंगोल के अर्थ और इतियास में थोड़े डिटेल में जाते हैं तो सेंगोल का अर्थ बढ़ता गहरा है सेंगोल सब्द तमिल भासा के सिम्माई सब्द से बना गया है इसकी विपत्ति सिम्माई से आती है जिसका अर्थ और भाव निती परायनता से है यह एक तमिल नाडु के प्रमुक धार्मिक मत के महनतो द्वारा यह सेंगोल जो आप अभी देख रहे हैं स्क्रीन पर अभीमंत्रित है गंगा जल से उसको पवित्र किया गया है इस पर पवित्र नंदी अपना अटल जरष्टी और सिर्था के साथ विराजमान है और यह जो सेंगोल है वो चोला सामराज्य के समय से मतलब आठवी सताब्धी से चली आ रही हमारी अपनी भारतिय सभ्यागरत प्रथा का सभ्यतागरत प्रथा का एक अनुसरान करने के लिए इस प्रथा को बना दिया गया था आप सभी जानते हैं चोला सामराज्य सद्यों से हमारे उप महाधवीप में एक महाधवपूर्ण सामराज्य रहा जिसने 21 राजाओं ने बड़े लंबे अर्से तक 800 साल से ज़्यादा समय तक इस देश के महाधवपूर्ण हिस्से पर सासन किया सबसे महतोपुन बात यह है कि संगोल जिसको प्राप्त होता है इसके पास से नयपून और निश्पक्स सासन की अपेक्सा रखी जाती है और एक प्रकार से नयपून और निश्पक्स सासन करने का आदेश उसको मिलता है जिसे तमिल में आनाई कहते हैं और इस एंगोल को प्र प्राफिक्स के साथ इसको रिपोर्ट किया भारत के भी सभी अख़वारों ने इसको यतोचित सन्मान दिया था आप सेंगोल की वेबसाइट पर मीडिया रिपोर्ट की एक फिल्म भी बाद में देख सकते हैं 1947 अगस के बाद सेंगोल सब की आँखों से ओजल हो गया इसको बुला दिया गया मगर एक विद्वान और पूजनिया सन्मान ये व्यक्ति ने इसको आजादी के 31 साल के बाद 15 अगस 71 को परमाचारिय स्री जेहन चंदर सेकर सरस्वती स्वामीगल ने अपने अनुयाई डॉक् परमाचारिय की चर्चा को प्रमुक्ता से जगए दी और उसे जिवीत रखा है हम सब परमाचारिय के इसके लिए खुरुतग्य है दिल्चस्पी की बाते हैं कि तामिलनार सरकार ने भी इस भूमिका को गर्व के साथ प्रकासित किया है यह 2021 का है एक चार एंसी पॉलिसी न मानना है कि इस पवित्र सेंगोल को किसी संग्रारलय में रखना अनुचित है सेंगोल की स्थापना के लिए संसद के भवन से अधिक उप्यूक्त और पवित्र और उचीत सान कोई हो ही नहीं सकता इसलिए जब संसद भवन का देश को समरपन होगा उसी दिन आदानिया प्र करेंगे मैं मानता हूं कि भारतिय परंपराओं से जुड़ने का एक वीरल और महांक्षन होगा नए भारत को हमारी परंपराओं के साथ हमारे इतियास के साथ और हमारे अध्यत्म के साथ उसी क्षण से एक नया अनुचंदान होगा सेंगोल की स्थापना 1947 की भावनाओं को फिर से एक बार अवीस्मरनिय बनाएगी या सेंगोल जो है असीम आसाय अनन्त संभावनाए और एक मजबूत स्वतंत्र और समरूद राष्टर के निर्मान का संकल्प है या मुरूत काल का प्रतिविम होगा जो भारत को अपने वीशो में यतोचित स्थान गरहन के लिए गवराव सालिक्षन का साक्सी बनेगा या एत्यासिक योजना अधिनम के अध्यक्सों से विचार विमर्स करकर बनाई गई है या सभी वीस अधिनम के अध्यक्स इस सुव अवसर पर उपस्तित रहेंगे जो प्रधान मंत्री जी को सेंगोल अरपन करेंगे और इस पवित् पर उपस्तित थे वो 96 साल के मुमिंडी बंगारू चेट्टी भी इस कारेक्रम में सम्मिलित होने वाले हैं उनका असिरवात भी इस कारेक्रम को मिलेगा यह गटना का दूरदर्शन वर्दी हुई लिंक से सभी मीडिया के मध्यमों से जीवन तप्रसारण देश भर के दर् मस्त रहिए मस्त रहिए शुक्रियाद